दोस्तों, नारी को इस स्रिष्टी का स्रिजन करता माना गया है आप और हम इने महिला, औरत, नारी या विमन जो भी कह ले लेकिन इस बात से इनकार नहीं कर सकते कि एक महिला अपने परिवार और अपने बच्चों के लिए अपना सब कुछ त्याग देती है खुछ से जादा परिवार की सेहत का खयाल रखती है और इसके बदले में उसे क्या मिलता है? बिमार और अस्वस्त जिन्दगी? जी हाँ, जो महिला अपने बच्चों वो अपने परिवार के लिए अपनी सेहत की अंदेखी करती रहती है उसे ही एक बिमार जिन्दगी मिलती है अब सवाल है क्या एक अस्वस्त नारी अपने परिवार का खयाल रख पाएगी? ऐसा क्यूं सोचा जाता है भला? दरसल सेहत के मामले में महिलाओं के साथ भेदभा होता है उनकी हेल्थ प्रॉब्लम्स को हलके में लिया जाता है सैयुक्त राश्र के मुताबिक दुनिया की कुल आबादी का 49.6% से भी जादा हिस्सा महिलाओं का है लेकिन फिर भी महिलाओं को आविश्चक हेल्थ फैसिलिटीज नहीं दी गई विशेश रूप से प्रजनन के दौरान दूसरी समस्या ये है कि हम महिला वा पुरुषों की हेल्थ प्रॉब्लम्स को एक जैसा समझने लगते हैं जबकि पीरियट, गर्भावस्था, डिलीवरी और मेनोपॉस के कारण महिलाओं कई तरह की अलग चुनाओतियों का सामना करती हैं महिलाओं में पुरुष की अपेक्षा, हमोनल गतिशीलता अधिक पाई जाती है इसी तरह महिलाओं को पुरुष की तुल्ला में मूद स्विंग्स, चड़चड़ापन, स्ट्रेस वर डिप्रेशन की समस्या अधिक होती है American Psychological Association के अनुसार महिलाओं में तनाव बढ़ने के कारण, बांचपन का खत्रा भी बढ़ जाता है यूं तो महिलाओं को अच्छी सेहत के लिए healthy diet, आराम और नियमित व्यायाम की सलह दी जाती है लेकिन घरेलू और विशेशकर कामकाजी महिलाओं के लिए ये मुश्किल साबित होता है इस तरह hormonal आसंतुलन और free radical damage जैसी समस्याओं से भी उन्हें दोचार होना पड़ता है कामकाज के कारण होने वाले तनाव तथा पोशन की कमी ने आज महिलाओं के स्वास्ते खास तोर पर प्रजनन संबंदी स्वास्ते पर गहरा दुष्प्रभाव डाला है आज की महिला ने सीता और सावित्री को अपना आदर्श मानना छोड़ा नहीं है लेकिन स्वैम के स्वास्ते के मामले में वंचित भी नहीं रखा है वो अपने स्वास्ते के प्रती जादा सचेत है ऐसे में महिलाओं की इन समस्याओं के समाधान के लिए हम आयरवेद के खजाने से लेकर आए हैं ग्यालवेदा विमन ग्यालवेदा विमेन महिलाओं के प्रजिनन संबंदी स्वास्ते को सामान्य बनाए रखने तथा मेंस्टुएशन से लेकर मेनोपॉस तक एक महिला को स्वास्त जीवन देने के लिए दुरलब जड़ी बूटियों का जाचा वापर्खा एक अनूठा मेल है इसमें कई लापकारी आईरवेदिक तत्व मौजूद हैं जैसे शतावरी आईरवेद में इसे जड़ी बूटियों की रानी कहा गया है इस हर्प में अनेकों गुण पाए जाते हैं जो महिलाओं के संपून स्वास्ते के लिए बेहद उपयोगी है द्राक्षा या अंगूर का सत्व इसमें एंटी ऑक्सिडेंट गुण पाए जाते हैं और ये महिलाओं में पीरियट की समस्याओं को नियंतरित करने में सहयक है जहां लीकोराइस या येश्टी मदू महिलाओं की प्रजिनन शमता में सुधार लाने के साथ ही स्वास्ते की देखभाल भी करता है साथ ही इस टैबलेट में मौजूद हरिता की बहतर पाचन के साथ शरीर की सूजन को भी कम करने में मदद करता है इसमें मौजूद स्वास्ते वर्दक गुणों से भरपूर आवला यूट्रेस को मजबूती देता है तथा प्रजिनन प्रजिनन पंदी स्वास्ते समस्या में सुधार लाता है पौशन की समस्या के लिए विमें टैबलेट के साथ स्परलेट अलोवेरा और नोनी जूस जरुरत की अनूसार सेवन करने की सला दी जाती है बस इसकी एक एक टैबलेट दिन में दो बार या चिकित्षक के और खुल कर ले हेल्दी एवं एनरजेटिक लाइफ का मज़ा गैलवेदर विमन महिलाओं के स्वास्ते का सबसे भरोसे मनसाधी